नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Virad Dubey और आज हम Mudde Ki Baat के इस प्रोग्राम में एक विशेष मुद्दा लेकर के आपके समक्ष हैं, जिसमें हाल ही में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने hate speech पर राज्यों को कुछ सख्त निर्देश दिए हैं। तो जब तक हमारा ये पूरा टॉपिक कवर होगा तब तक हम ये जान चुके होंगे कि ये hate speech क्या है, साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने इस पर क्या निर्देश दिए हैं और इस परिप्रेक्ष्य में कुछ आईपीसी के सेक्शंस हैं, यानी इंडियन पेनल कोड के कुछ सेक्शंस हैं जिनके ऊपर हम आपसे डिस्कशन करेंगे। न सिर्फ इतना बल्कि आ, क्योंकि ये speech से रिलेटेड है, यानी कि अभिव्यक्ति या वाक से संबंधित है, बोलने से संबंधित है, इसलिए भारतीय अनुच्छेद का जो 19 आर्टिकल है, यानी आर्टिकल नंबर 19 जो है, उसमें किस प्रकार के प्रावधान किए गए हैं, इन सब बातों पर विशेष रूप से चर्चा होगी। और सेशन के अंत में हम आपसे इसी से संबंधित एक प्रश्न भी पूछेंगे, जिसमें अपेक्षा होगी आपसे कि आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके उसका उत्तर जरूर देंगे और पार्टिसिपेट करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं क्या है खबर। खबर है hate speech पर सुप्रीम कोर्ट का राज्य को निर्देश। अब सुप्रीम कोर्ट यानी कि माननीय जो सर्वोच्च न्यायालय है वो एक निर्देश जारी करती है, एक डायरेक्शन जो है वो जारी करती है। किन्हें जारी किया गया है ये जो विशेष पुलिस या कह सकते हैं राज्यों के जो पुलिस अध्यक्ष हैं या जो हेड ऑफ द पुलिस हैं, खासकर तीन राज्यों के जिसमें उत्तर Uttar Pradesh, Delhi और Uttarakhand शामिल है, उनको ये निर्देश दिया गया है। अब क्यों दिया गया है इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहली बात तो हम आपको यहाँ पर बता दें कि hate speech पर सुप्रीम कोर्ट का क्या निर्देश है वो तो हम डिस्कशन करेंगे ही, लेकिन इससे संबंधित आईपीसी की एक धारा है दो सौ पंचानवे ए यानी 295 ए। हालांकि इसमें क्लियरली hate speech को लेकर के बात नहीं करी गई है, लेकिन फिर भी इस जैसे कुछ प्रावधान वहां पर दिए गए हैं। मतलब यहां पर यह समझ लेना जरूरी है कि इस इस मामले में क्या भारत के विधि में या भारत में जो भी कानून है उस कानून में क्या स्पष्ट रूप से hate speech के लिए किसी प्रकार का कोई कानूनी प्रावधान है। तो अगर स्पष्ट रूप से इसका पूछा जाए तो इसका उत्तर है नहीं है, यानी कि प्रत्यक्ष तौर पर या स्पष्ट तौर पर कोई कानून hate speech के लिए नहीं बनाया गया है, कोई भी औपचारिक कानून इसके लिए नहीं है। लेकिन फिर भी आईपीसी के कुछ प्रावधान ऐसे हैं, जैसे कि यहां पर मैंने आपको एक रेफरेंस दिया है टू टू नाइन्टी फाइव ए, इसके अलावा two ninety five, two ninety six, two ninety seven और टू नाइन्टी एट भी हैं, जिनके बारे में हम जरूर चर्चा करेंगे। ठीक है, तो साथ ही साथ यहाँ पर हम कुछ और भी प्रोविजंस हैं उनके ऊपर चर्चा जारी रखेंगे। ठीक, तो चलिए एक एक और चीज़ हम आपको बता देते हैं कि ये सब जो चीज़ें हैं वो खबर में इसलिए हैं कि अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच थी जिसमें जस्टिस K MJoseph हैं और जस्टिस Hrishikesh Roy, इन दो लोगों की ये बेंच थी और ये सुनवाई कर रहे थे।
सुनवाई कर रहे थे एक याची, याचिका पर। याचिका यानी कि एक रिट पर जो है इनकी सुनवाई हो रही थी, यानी इसके ऊपर वो डिसीजन लेने के लिए सुनवाई कर रहे थे। तो इसमें इस बेंच के द्वारा जिसमें जस्टिस K M Joseph और जस्टिस के Hrishikesh Roy जिस जो शामिल हैं, इन्होंने पुलिस चीफ ऑफ Delhi यानी कि पुलिस चीफ ऑफ Delhi कह सकते हैं, इसके साथ साथ यूपी और इसके साथ साथ Uttarakhand, इन तीन राज्यों के चीफ ऑफ पुलिस को निर्देश, वो भी सख्त निर्देश जारी किए हैं कि यदि अगर कोई भी hate speech जैसा, hate speech जैसा अगर किसी भी प्रकार का कोई मुद्दा आता है तो इस पर ये त्वरित कार्यवाही करें। इन पर कहा गया है कि इस पर तुरंत, तुरंत जो है वो कार्यवाही होनी चाहिए, त्वरित कार्यवाही हो। और साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि इस प्रकार की कार्यवाही में किसी भी प्रकार से देर किए हुए बिना उन पर क्रिमिनल केस जो है वो लागू किया जाना चाहिए, क्रिमिनल केस जो है वो लागू होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ किसी भी प्रकार के फॉर्मल जो, जो कंप्लेन है, जनरली क्या होता है कि जब कभी इस तरह की घटना घटती है तो एक फॉर्मल कंप्लेन की जाती है पुलिस स्टेशन में और फिर उसके ऊपर जो है वो एक्शन लिया जाता है। बट यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर सीधा यही कहा गया है कि भाई आ, ये तुरंत जो है वो कार्रवाई की जाए, किसी का इंतजार न किया जाए। राज्य सरकारों को चाहिए, यहाँ पर राज्य का मतलब आप समझ सकते होंगे, राज्य का मतलब यहाँ पर किसी स्टेट गवर्नमेंट से नहीं है। आपको मालूम है कि आर्टिकल नंबर ट्वेंटी, सॉरी, आर्टिकल नंबर ट्वेल्व जो है वो स्टेट्स के डिफाइन करता है, जिसमें राज्य के शब्द के अंतर्गत ऐसी कोई भी संस्था सामान्य रूप से आ जाती है जो कानून बनाकर आपके ऊपर कानून लागू कर सकती है। तो इनमें राज्य भी, राज्य में पुलिस भी है जो कि इस तरीके की चीज़ों को लागू करने के लिए बिल्कुल मतलब कह सकते हैं कुछ उसके पास अधिकार हैं। तो इस तरीके के निर्देश जो है वो राज्यों को दिए गए। अब पूरा मसला क्या था, उसमें कहा गया कि तुरंत जो है suo motu action लिया जाना चाहिए, ठीक है। तो अब ये मसला पूरा क्या है, इसके ऊपर अगर हम जाएं तो हमें पता चलेगा कि 10 अक्टूबर को विश्व हिंदू परिषद, ये जिसको आप शॉर्ट में वीएचपी कह सकते हैं, इसकी तमाम सारी यूनिट्स हैं, इसी में से एक दिल्ली की यूनिट है। इस दिल्ली की यूनिट और दूसरे तमाम प्रकार के जो हिंदू संगठन थे, ठीक है, दूसरे प्रकार के जो हिंदू संगठन वगैरह थे, इन सब लोगों का यह कह सकते हैं कि विश्व हिंदू परिषद की जो दिल्ली इकाई थी उसका एक विराट कह सकते हैं विराट हिंदू सभा का आयोजन इनके द्वारा किया गया था, ठीक है, यानी एक बड़े हिंदू सभा का जो है वो आयोजन किया गया था। और इसी हिंदू सभा के आयोजन के दौरान जो है कुछ भाषण दिए गए और इस भाषण में मुस्लिम्स को या मुस्लिम्स को टारगेट करते हुए या उस कम्युनिटी को टारगेट करते हुए कुछ घृणित शब्दों का या फिर नफरत भरे शब्दों का इस्तेमाल किया गया। और इस तरीके की, इस तरीके की चीज़ों की कार्रवाई जब हुई तो इसकी एक याचिका जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई और इसी याचिका पर जो जस्टिस हैं, मैंने आपको बताया, दोनों जस्टिस जो K M Joseph और जस्टिस ऋषिकेश रॉय जो हैं वो सुनवाई कर रहे हैं। तो एक तो ये याचिका है और इस तरीके के दूसरे भी जो भी मामले हैं जिसमें नफरत भरे भाषण का इस्तेमाल किया जा रहा है, तमाम सारी इस तरीके की दूसरी याचिकाएं भी थी जिस पर जिस पर जो है वहां पर सुनवाई की जा रही थी। तो इसी सुनवाई के दौरान उन्होंने ये निर्देश दिया है और उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि जब भी कभी भी इस प्रकार के जो नफरत भरे भाषण हैं, नफरत भरे शब्द हैं या फिर घृणित शब्द हैं, हेट स्पीचेस जो हैं, अगर इनका इस्तेमाल किया जाता है तो बिना देर किए हुए तुरंत जो है उस पर कार्यवाही होनी चाहिए। और यदि अगर कार्यवाही नहीं की गई है, यानी राज्यों द्वारा इस प्रकार की कार्यवाही नहीं करी गई है, तो इसे कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट माना जाएगा, यानी कि जो न्यायालय है, न्यायालय की अवमानना का है उसके ऊपर आरोप लगा करके और उनके ऊपर जो है सख्त कार्रवाई की जा सकेगी। तो निश्चित रूप से यहाँ पर एक बात स्पष्ट हो जाती है कि इस मामले में आ, किसी भी प्रकार के धर्म, वर्ग, वर्ण, समुदाय या समुदाय के खिलाफ यदि अगर कोई भी नफरत भरे शब्दों का इस्तेमाल करता है तो उसको भले ही हम कह सकते हैं कि भारत में इसके लिए औपचारिक कानून नहीं है, बावजूद उसके भी यहाँ पर न्यायालय के द्वारा आप शक्तियां प्राप्त हैं और तुरंत जो है इस पर क्रिमिनल प्रोसीजर्स जो है वो लागू लागू किए जा सकते हैं। ठीक है, तो अदालत ने यही निर्देश दिया हुआ है राज्य को कि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो इसको राज्य की अवमानना या अदालत की अवमानना के अंतर्गत माना जा सकता है। तो मैंने आपको बताया कि hate speech के लिए कोई औपचारिक ढांचा नहीं है, लेकिन अब यहां से एक प्रोविजन आपको मिल गया, यानी कि अब आप डिले नहीं कर सकते हैं। आप ये नहीं कह सकते हैं कि हमारे पास में गिरफ्तार करने के कोई वाजिब कारण नहीं थे या फिर हमारे पास में गिरफ्तार करने से संबंधित किसी प्रकार की कार्रवाई के कोई निर्देश नहीं थे या कोई फॉर्मल कंप्लेन नहीं थी, इस प्रकार के बहाने नहीं किए जा सकते। अब मेरा यहाँ पर एक क्वेश्चन है आपसे, क्वेश्चन ये है कि ये जो भाषण दिए जा रहे हैं या फिर ये जो भाषण दिए जाते हैं या फिर किसी भी वर्ग, वर्ण या समुदाय या किसी को भी अगर कोई भी व्यक्ति कोई कुछ कहता है तो भाई भारत में तो बोलने की आज़ादी है, ठीक है, भारत में बोलने की बोलने की आज़ादी है। और जब भारत में बोलने की आज़ादी है यानी फ्रीडम ऑफ speech है, तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं इस चीज़ को उसके दायरे के अंतर्गत नहीं लाया जा सकता है। क्या ऐसा संभव है? यानी कि अब हमें इस लेक्चर के दौरान यह भी समझना है कि यदि अगर हमें बोलने की स्वतंत्रता है, बोलने की स्वतंत्रता दी गई है जो कि आर्टिकल 19 में हमें डिफाइंड है, तो कितना बोलने की स्वतंत्रता है या फिर क्या ये एब्सोल्यूट राइट्स हैं, क्या ये आ, ऐसे राइट्स हैं जिनको हम निरंकुश कह सकते हैं, यानी कि किसी के खिलाफ भी कितना भी बोला जा सकता है। आपका इस पर क्या मानना है, आप कमेंट सेक्शन में मुझे जरा बताइएगा। बाकी लेक्चर के अंत पे हम इस पॉइंट को जरूर डिस्कस करेंगे। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कुछ सेक्शंस हैं, जैसे आईपीसी की यानी इंडियन पेनल कोड के सेक्शन 295 ए और कुछ दूसरे जो प्रोविजंस हैं उनके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। जैसे सबसे पहले आर्टिकल 295 ए की बात करते हैं। 295, 295 ए की अगर हम बात करते हैं तो इसमें कहा गया है, इस धारा, इस एक्ट के अंतर्गत ये कहा जा सकता है, इस सेक्शन के अंतर्गत ये कहा जा सकता है कि किसी भी वर्ग, ठीक है, किसी भी धर्म या फिर धार्मिक जो विश्वास है, धार्मिक विश्वास ठीक, इनमें में से किसी भी चीज का यदि अगर कोई अपमान करता है, ठीक है, या फिर किसी भी व्यक्ति की धार्मिक भावना को, धार्मिक भावना को ठेस पहुंचाता है, ठेस पहुंचाने का मतलब आप समझ ही सकते होंगे, चोट पहुंचाना या फिर ऐसा कुछ कर देना जिससे कि उसको इंसल्ट फील हो, तो ठेस पहुंचाने के इरादे से अगर कोई जानबूझ करके, जानबूझकर, अब देखिए कुछ चीजें तो बाय द वे हो जाती हैं, लेकिन यदि अगर यही चीज जानबूझकर की जाए या फिर किसी दुर्भावनापूर्ण तरीके से की जाए, दुर्भावनापूर्ण तरीके से की जाए, तो इन सब चीजों को, इस तरीके की चीजों को हम हेट कमेंट्स या फिर hate speech के अंतर्गत ला सकते हैं, परिभाषित कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जो आर्टिकल 295 ए है इसके बारे में थोड़ी बहुत चीजें बताता है। ठीक, और इसके लिए इस तरीके की घटनाओं के लिए दंड के प्रावधान भी निर्देशित करता है, निर्धारित करता है। ठीक है, यानी कि कोई भी जानबूझ करके दुर्भावनापूर्ण तरीके से किसी भी भारत के नागरिक को या उसके किसी भी वर्ग को उसकी धार्मिक भावना के खिलाफ आ, किसी भी प्रकार से शब्दों का इस्तेमाल करता है। अब देखिए शब्दों का इस्तेमाल लिखित रूप से भी किया जा सकता है। ठीक है, अगर हम शब्दों के इस्तेमाल की बात कर रहे हैं तो शब्द जो है वो लिखित रूप से भी हो सकते हैं या फिर बोल करके भी हो सकते हैं। ठीक है, या फिर किसी भी दूसरे माध्यम से, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मीडियम का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे मैसेजिंग वगैरह करना, अगर ये सब किया जाता है, या फिर किसी दूसरे प्रकार के संकेतों का इस्तेमाल किया जा सकता है, या फिर किसी दूसरे प्रकार के जो विजुअल प्रतिरूप हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है। कोई भी ऐसा कारण, कोई भी ऐसा रूप जिससे किसी की धार्मिक भावना को या धार्मिक मान्यताओं को या धर्म का अपमान करने जैसा कोई प्रकरण सामने आता है, तो इसमें दंड का प्रावधान है और दंड जो है वो कारावास तक हो सकता है, कारावास तक हो सकता है, और ऐसे कारावास को तीन वर्ष तक के लिए बढ़ाया भी जा सकता है। ठीक है, साथ ही साथ इस पर जो है जुर्माने का भी प्रावधान है, यानी कि कोई आर्थिक जुर्माना भी लगाया जा सकता है, या फिर दोनों अलग-अलग, अलग-अलग या फिर दोनों एक साथ, मतलब या तो फिर आपको कैद भी हो सकती है या फिर आपसे जुर्माना लिया जा सकता है, या फिर कैद और जुर्माना दोनों भी हो सकता है। ऐसे प्रावधान आपको 395 ए में दिए जाते हैं। इसके अलावा जो हमारा ये जो आईपीसी है इसमें तमाम सारे जो अध्याय हैं उसमें 295 ए की जब हम बात करते हैं तो इसमें 295 की भी हमें बात करनी होती है। 295 की अगर हम बात करते हैं तो इसमें स्पष्ट रूप से धर्म के अपमान, धर्म के अपमान करने के इरादे से, अपमान करने के इरादे से, ठीक है, किसी भी पूजा स्थल को, किसी भी पूजा स्थल को क्षति पहुंचाना, यानी कि उसे नुकसान पहुंचाना या फिर उसे अपवित्र करना, किसी भी प्रकार से अपवित्र, अपवित्र करना, तो किसी प्रकार से उसे अपवित्र करना, ये दोनों ही चीजें, मतलब नुकसान पहुंचाना या अपवित्र करना, दोनों ही चीजें क्या हैं, अपराध की श्रेणी में गिनी जाएंगी। वहीं पर अगर हम आर्टिकल या सेक्शन नंबर 296 की बात करते हैं तो ये किसी धार्मिक सभा को, किसी भी धार्मिक सभा को मान लेते हैं कोई भी रिलीजियस असेंबली हो रही है और उस रिलीजियस असेंबली को जम जानबूझ करके कोई डिस्टर्ब करता है, ठीक है, उसे जानबूझ करके किसी कोई भंग करने का प्रयास करता है तो इसे अपराध माना जाता है। ये सेक्शन 296 के अंतर्गत है। 297 के अंतर्गत अगर हम मानते हैं देखते हैं तो इसमें किसी भी कब्रगाह की बात करी गई है या फिर किसी भी समाधि की बात करी गई है। अगर आप किसी भी समाधि में या किसी भी कब्रगाह में उसमें नियमित जो नियम है, निहित जो नियम है उसका अनुपालन नहीं करते हैं या फिर आप उसमें गैर इजाज़त के आप प्रवेश करते हैं, बिना इजाज़त के जानबूझ करके प्रवेश करते हैं, तो उसके खिलाफ दंड के प्रावधान आपको 297 में दिए गए हैं। साथ ही साथ इसी आईपीसी की 298 की जो धारा है वो ये कहती है कि किसी की भी धार्मिक भावनाओं को, किसी की भी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने के इरादे से, ठेस पहुंचाने के इरादे से, ठीक है, ठेस पहुंचाने के इरादे से किसी चीज को बोलना या किसी शब्द को बोलना या फिर किसी शब्द का प्रयोग करना, ठीक है, लिखित या किसी दूसरे माध्यम से, तो ऐसा करने पर भी आपको सजाएं दी जा सकती हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस थे जो आपके आईपीसी से रिलेटेड हैं और ये कहीं ना कहीं आपको रिप्रेजेंट करते हैं कि किसी की धार्मिक भावना को आप ठेस नहीं पहुंचा सकते। और इनका ये सीधा सा सीधा अर्थ निकल करके आ रहा है इन सब मामलों में कहीं ना कहीं आर्टिकल नंबर जो 19 है, आर्टिकल नंबर 19 1 ए जो है वो कहीं ना कहीं हमको दिख रहा है कि उसकी पावर को ये रिड्यूस कर रहा है और रिड्यूस करना जरूरी भी हो रहा है क्योंकि यहां पर धर्म की जो अभिव्यक्ति है उसको भी तो हमें बनाए रखना चाहिए। तो कहीं ना कहीं हमें ये समझ में आ रहा है कि आर्टिकल 19 जो है वो एब्सोल्यूट पावर नहीं हो सकती है, ठीक है। अब इसमें एक हमें सेक्शन और जानना जरूरी है और वो सेक्शन है सूचना और प्रौद्योगिकी अधिनियम की धारा 66 ए, यानी आईटी जो एक्ट है उसकी धारा 66 ए जो है वो क्या कहती है। इसमें कहा गया है कि किसी ऑनलाइन माध्यम से, ऑनलाइन माध्यम से, जैसे हम आपके सामने ऑनलाइन माध्यम से पढ़ा रहे हैं, तो किसी भी ऑनलाइन माध्यम से दिए गए किसी भाषण, कोई दूसरे माध्यम भी हो सकते हैं, या फिर संचार माध्यमों का प्रयोग करके। अब संचार माध्यम का प्रयोग करने का मतलब क्या है? संचार माध्यम में आपका, जैसे मोबाइल में आपने किसी को कोई मैसेज कर दिया, टेक्स्ट मैसेज भेजा है, या फिर किसी प्रकार से आपने विजुअल मैसेजेस कोई दूसरे प्रकार के भेजे हैं, या फिर उसमें कोई वीडियो ऑडियो वगैरह भेजा है, तो वो सारी जो चीज़ें हैं संचार माध्यम, व्हाट्सएप कुछ भी कर सकते हैं आप। तो अगर ये सब चीज़ें करी गई हैं इस माध्यम से, किसी भी प्रकार के जो आपत्तिजनक संदेश हैं, आपत्तिजनक जो संदेश हैं, अगर इनको भेजा जा रहा है तो इसको भेजने से संबंधित दंड के प्रावधान जो है वो कहां पर किए गए हैं? सेक्शन 66 ए में सूचना एवं प्रौद्योगिकी अधिनियम की धारा छाछठ ए में किया गया है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं आर्टिकल 19 की, क्योंकि मैं उतनी देर से आपको बोल रहा हूं कि ये सेक्शंस हैं, आपको ये करने से मना करते हैं, वो करने से मना करते हैं। तो आफ्टर ऑल आर्टिकल 19 का फिर यहां पर क्या यूज है? तो सबसे पहले हम भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 की अगर हम बात करें तो ये अनुच्छेद 19 भाग 3 के अंतर्गत आता है। भारतीय संविधान का भाग 3 जो कि किस क्या रिप्रेजेंट करता है? फंडामेंटल राइट्स को, मौलिक अधिकारों को रिप्रेजेंट करता है, जिसमें अनुच्छेद 12 से लेकर के अनुच्छेद 35 तक के प्रावधान दिए गए हैं।
और इसी में एक सेक्शन है जिसमें छह प्रकार के मौलिक अधिकार हैं। छह मौलिक अधिकार हैं, आप लोगों को मालूम ही होगा, कमेंट सेक्शन में चाहें तो आप बता सकते हैं वो छह मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं। थोड़ा सा समय लगेगा टाइप करने में जरूर, लेकिन आप कर सकते हो इतना रिवाइज करने के लिए। तो उन्हीं छह मौलिक अधिकारों में एक मौलिक अधिकार है जो आपको अनुच्छेद 19 के अंतर्गत मिलता है। और आर्टिकल 19 के अंतर्गत जो आपको मौलिक अधिकार मिलता है, इसमें कहा गया है वाक, वाक का मतलब होता है बोलना, ठीक है, speech, वाक आदि से संबंधित, वाक आदि से संबंधित यानी बोलने आदि से संबंधित कुछ विशेष, कुछ विशेष अधिकारों, ठीक है, कुछ विशेष अधिकारों से संरक्षण, ठीक। तो ये प्रोटेक्शन है, protection of certain rights related to, related to freedom of speech etcetera. तो ये जो वाक से संबंधित, जिसे बोलना कह सकते हैं, उससे संबंधित कुछ अधिकार दिए गए हैं जो कि अनुच्छेद 19(1 के अंतर्गत दिए गए हैं। अब उन्नीस, अनुच्छेद 19(1 क्या कहता है? कहता है सभी नागरिकों को, सभी नागरिकों को अधिकार है, सभी नागरिकों को अधिकार है। Every citizen of India has the right. क्या राइट है? पहला पॉइंट ए यानी सब क्लॉज ए, इसमें कहा गया है वाक एवं, वाक एवं अभिव्यक्ति की, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का, स्वतंत्रता का। अब वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है, इसी पॉइंट को हमें पकड़ना है, यानी कि हम पहुंच चुके हैं आर्टिकल 19(1 क्लॉज ए के अंतर्गत, जिसमें कहा गया है कि भारत के किसी भी नागरिक को बोलने या अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता है। Right to freedom of speech इसी को बोलते हैं, या इसी को हम लोग साधारण भाषा में प्रेस की स्वतंत्रता भी बोलते हैं, प्रेस की स्वतंत्रता। तो आपने देखा होगा तमाम सारे जो प्रेस या मीडिया के लोग होते हैं वो इसका बहुत ज्यादा प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो यहां पर बोला गया है right to freedom of speech. अब मान लेते हैं कि किसी सभा में, जैसे विश्व हिंदू परिषद ने ही सभा किया था, दिल्ली की उसकी जो, अ, शाखा है उसने सभा किया, उसमें कुछ बोला, भाषण दिया। अब भाषण देते देते कितना भाषण दे दिया कि किसी पर्टिकुलर समुदाय को उन्होंने टारगेट कर दिया। तो अब यहां पर आर्टिकल 19 यही क्वेश्चन कर देता है कि क्या इतना बोलने की आजादी है? अगर है तो उससे संबंधित, अ, अगर नहीं है तो उससे संबंधित कुछ, अ, दांडिक प्रावधान होने चाहिए, और जब दांडिक प्रावधान होने चाहिए तो हम या तो आईपीसी के अंतर्गत ले जाएंगे या सीआरपीसी के अंतर्गत ले जाएंगे। तो वहां पर कोई ठोस कानून नहीं है, लेकिन उसको, उसकी भरपाई जो है वो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अभी आप हाल ही के जो निर्देश दिए हैं उससे करने का प्रयास किया है। हो सकता है कि आगे चल करके इसके ऊपर कुछ नियम भी बन जाएं, लेकिन तब तक उस आदेश को हम पालन करते हुए काम करेंगे। तो जहां वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात करी गई है, बोलना, अभिव्यक्त करना मतलब किसी चीज को रिप्रेजेंट करना, संकेतों के माध्यम से, बोलने के माध्यम से, प्रिंट मीडिया से, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से, किसी भी माध्यम से आप कर सकते हो। तो अब यहाँ पर ये वाली जो पावर है ये एब्सोल्यूट नहीं है, यानी कि निरपेक्ष नहीं है, ठीक है। निरपेक्ष का मतलब होता है कि आप बिल्कुल निरंकुश हो जाएं, बिल्कुल आपके पास निरंकुश शक्ति प्राप्त हो जाए कि भाई हमारे पास तो आर्टिकल 19 ए है, हम तो बोल सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। अब क्या ऐसा नहीं है ये मेरे बोल देने से होगा, या फिर कोई भी ऐसे रास्ते चलते कह दे कि भाई इतना नहीं बोलना है, तो आपसे कोई पूछ सकता है क्यों संविधान में लिखा है क्या कहीं कि हम इतना नहीं बोल सकते? डेफिनेटली इसी आर्टिकल 19 का क्लॉज 2, आर्टिकल 19 1 ए में दिए गए जो प्रोविजंस हैं उनको रिस्ट्रिक्ट भी करता है यदि अगर मामला किससे संबंधित हो। जैसे मान लेते हैं कि ये मामला इस तरीके से हो कि इसमें आ, आ, जो भी आपका, मान लेते हैं कि ये मामला भारत की प्रभुता और अखंडता का हो, भारत की प्रभुता या अखंडता का हो, तो क्या आप इतना बोल सकते हैं कि आप के कहे गए बातों से भारत की जो सॉवरेनिटी है उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क लग जाए? तो आर्टिकल 19(2 कहता है इस मामले में रोका जा सकता है। यानी आर्टिकल 19(2 आर्टिकल 19(1 ए की दी गई शक्तियों को रोकता है, बाधित करता है अगर अत्यधिक उसका क्या हो रहा है, प्रयोग हो रहा है। जैसे कि इतना प्रयोग हो रहा है कि उससे भारत की अखंडता या प्रभुता जो है प्रभावित हो रही है, या फिर राज्य की सुरक्षा प्रभावित हो रही है, ठीक है, राज्य की क्या प्रभावित हो रही है, सुरक्षा प्रभावित हो रही है, या फिर जो विदेशी राज्य हैं, विदेशी राज्य हैं उनसे जो मैत्रीपूर्ण व्यवहार है या संबंध है वो वायलेट हो रहे हैं, या किसी प्रकार की लोक व्यवस्था जो है, लोक व्यवस्था ये भंग हो रही है, या फिर शिष्टाचार या सदाचार का कोई हित है वो जो है खराब हो रहा है, न्यायालय की अवमानना हो रही है, किसी की मानहानि हो रही है, किसी के किसी चीज के कहने से किसी अपराध का उद्दीपन, उद्दीपन का मतलब होता है प्रवोक करना, किसी चीज को बढ़ावा देना, उद्दीप्त कर देना किसी चीज को। तो आपके बोलने से अगर कोई अपराध उद्दीपन हो रहा है, अगर ऐसी चीजें हो रही हैं, तो यहां पर आपका आर्टिकल 19(2 प्रभावित हो जाएगा, जो कि आपके आर्टिकल 19(1 ए को रिस्ट्रिक्ट कर देगा या रोक देगा। तो इन सब चीजों का प्रयोग करते हुए कहीं ना कहीं ये सारे सेक्शंस जो है वो आईपीसी में बने हैं, और जो अधूरे हैं संभवतः हो सकता है कि आगे चल करके उनके ऊपर भी कुछ धाराएं बन जाएं। तो जो कुछ भी आपने यहाँ पर सीखा उससे संबंधित एक प्रश्न आपके समक्ष यहाँ पर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, आप इसे पढ़ें और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग इस प्रश्न का उत्तर देंगे। प्रश्न है, मौलिक अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित प्रश्नों पर विचार कीजिए। पहला, मौलिक अधिकार प्रकृति में निरपेक्ष हैं, क्या यह सही है? मौलिक अधिकार संविधान के भाग 3 अनुच्छेद 12 से 35 में निहित हैं, क्या यह सही है? भारत के मूल संविधान में 6 मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया था। मूल संविधान की बात यहां करी जा रही है। मूल संविधान में 6 मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया था, क्या यह सही है? उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है या सही है आपको बताना है। ऑप्शन ए केवल 1 और 3, ऑप्शन बी केवल 2 और 3, ऑप्शन सी केवल 2 और ऑप्शन डी 1, 2 और 3। तो आप इस प्रश्न का उत्तर जरूर बताइएगा और इस प्रश्न का उत्तर आप लोगों को यहां से भी मिल सकता है, जो कि हमारा टेलीग्राम का ग्रुप है, आप इसमें जुड़ सकते हैं, Virad Dubey ज़ीरो वन। या फिर आप हमसे इन सब मामलों में या किसी दूसरे मामले में अगर आपके मन में कोई विचार हैं तो आप हमसे फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर भी संपर्क कर सकते हैं इसी नाम से। उम्मीद करते हैं आपको ये सेशन समझ में आया होगा, पसंद आया होगा। फिर आपके सामने हाजिर होंगे किसी इसी प्रकार के दूसरे Mudde Ki Baat को लेकर के, Mudde Ki Baat प्रोग्राम के अंतर्गत। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।